Hi superfans, I am Swapnil and welcome to another episode of Super Theories. वो पॉडकास्ट जहां मैं डिस्कस करता हूँ वियर्ड और sensible super hero theory. Super theories के पास तीनों एपिसोड्स रिलेटेड रहे हैं कैंग से, बट ये एपिसोड थोड़ा अलग होने वाला है और इसमें मैं बात करूंगा Disney plus show Secret Invasion के बारे में, क्योंकि ये थ्योरी कहती है Secret Invasion Marvel Cinematic Universe को टोटली चेंज करके रख देगा, क्योंकि इसी के थ्रू होगा avengers का एंड। अब I know जब भी ये बात उठती है avengers की टीम के खत्म होने की तो वीडियोस के कमेंट्स काफी नेगेटिव हो जाते हैं, तो पहले ही ये बात क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि लास्ट मंथ ही मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने ये मेंशन किया था कि मार्वल का फ्यूचर प्लान किस तरह से बन रहा है avengers की टीम को साइडलाइन करके बाकी टीम्स को हाईलाइट करने का, और मैंने उसको सपोर्ट करते हुए बहुत सारे पॉइंट्स भी बताए थे। बट फिर भी लोगों के थॉट्स इसी तरफ आते हैं कि avengers के बिना mcu कुछ भी नहीं है, और ये चीज मैं भी मानता हूँ, मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स फॉर्म ही avengers की वजह से हुआ है, और avengers की टीम का एंड होना इसका ये मतलब नहीं है कि avengers खत्म हो जाएंगे। वो टाइटल, वो नाम जो है avengers, उसको थोड़े टाइम के लिए साइडलाइन किया जाएगा और फोकस रहेगा अलग अलग टीम्स पे। एंड फ्यूचर में avengers की टीम फिर से असेंबल जरूर होगी, लेकिन उसमें काफी बड़ा गैप होने वाला है। तो जब मैं ये कह रहा हूँ कि avengers खत्म होंगे तो उसका ये मतलब है। एंड कमेंट्स में अब झगड़े ना हो, इसीलिए ये चीज मैंने पहले ही क्लियर कर दी है। अब बात करते हैं Secret Invasion सीरीज की, जो इस साल के डिज्नी प्लस शोज में आने वाला फर्स्ट प्रोजेक्ट है। ऑल्दो अभी तक mcu ने इसके टीजर ट्रेलर को ही रिलीज किया है, जिसका ब्रेकडाउन बाय the way मैं पहले कर चुका हूँ, तो वो वीडियो के बाद चेकआउट कर लेना। लेकिन शो इस साल में कब रिलीज होगा वो अभी तक क्लियर नहीं है, बट इतना तो क्लियर है कि शो की स्टोरी लाइन कॉमिक बुक वाली स्टोरी लाइन जो Secret Invasion की 2008 की कॉमिक बुक है उसी पे बेस्ड होगी। राइटर ब्रायन माइकल बेंडिस की कॉमिक बुक सीरीज रही है ये Secret Invasion, जिसकी स्टोरी लाइन में स्क्रल्स ने इन्वेड किया था अर्थ को, और एक एक करते हुए इन शेप शिफ्टिंग एलियंस ने अर्थ के सुपर हीरोज और बड़े बड़े फिगर्स यानी कि पॉलिटिशियंस और लीडर्स सबको रिप्लेस कर दिया था। और इसी रीजन से ये कॉमिक बुक सीरीज काफी पॉपुलर रही थी, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे प्लॉट ट्विस्ट थे और ये समझ पाना काफी मुश्किल था कि कौन एक्चुअल में हीरो है और कौन विलन। अब इस डिज्नी प्लस शो का प्लॉट एक्चुअल में क्या होगा वो टोटली क्लियर नहीं है, लेकिन शो में और कॉमिक्स में जो की पॉइंट रहा है वो है स्क्रल इन्वेजन को लेकर पब्लिक का रिएक्शन, मतलब आम जनता का रिएक्शन, और यही चीज एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी mcu में भी। अब mcu में हमें ऑलरेडी पता है कि avengers की जो कोर टीम है, जो avengers नाम है, उस पे वर्ल्ड का, वर्ल्ड लीडर्स का और आम जनता का उतना भरोसा नहीं है। ऑल्दो avengers एंड गेम के बाद चीजें बेटर हुई है, क्योंकि थैनोस के अगेंस्ट जो बैटल हुई थी और जिस तरह से डस्ट हुए लोगों को वापस लाया गया था, उससे avengers की इमेज थोड़ी बेटर जरूर हुई। और Spiderman Far From Home, Hawkeye और मिस मार्वल शो से हमें पता चला कि कुछ स्पेसिफिक avengers जैसे कि आयरन मैन और ब्लैक विडो को avengers एंड गेम के इवेंट्स की वजह से हीरोज के रूप में देखा जा रहा है। बट फिर वही Wanda Vision, the Falcon and the Winter Soldier, ये वो सीरीज रही है जिन्होंने ये प्रूव किया कि एंड गेम की बैटल के बाद पब्लिक का ओपिनियन सुपर हीरोज को लेके इतना भी अच्छा नहीं है। अब कॉमिक्स की तरह शो का प्लॉट यहाँ पर यही होना चाहिए कि स्क्रल्स कई सालों से धीरे धीरे अर्थ को इन्फिल्ट्रेट करते आ रहे हैं, और जब ये चीज avengers की नाक के नीचे ही हो रहा है और Secret Invasion के थ्रू जब इसका खुलासा होगा तो आम लोगों में avengers की इमेज जरूर खराब हो जाएगी। यानी कि जब सुपर हीरोज अपने ही बीच में लड़ रहे थे Avengers Age of Ultron, Captain America Civil War जैसे इवेंट्स में। तो हो सकता है उसी दौरान स्क्रल्स और इन्फिल्ट्रेट करते गए हैं वर्ल्ड की गवर्नमेंट्स को। और जब इस सीरीज में ये चीजें एक्सपोज होंगी तो यूएस गवर्नमेंट के अलावा बाकी गवर्नमेंट्स भी avengers के ऊपर कंट्रोल लाने के लिए जो सोकोविया अकॉर्ड्स पहले बने थे उनको इंप्लीमेंट करने के पीछे पड़ सकती है। एंड इससे बुरा क्या होगा? इससे बुरा ये होगा कि कुछ avengers जिन्हें हम avengers के रूप में जानते हैं ऑलरेडी, secret invasion सीरीज उन्हें भी स्क्रल्स के रूप में रिवील कर सकती है। अब कॉमिक बुक स्टोरी लाइन में हैंक पिम और स्पाइडर वुमन ऐसे कैरेक्टर्स थे जो किडनैप हो चुके थे और उन्हें कई सालों से स्क्रल्स रिप्लेस करके उनको प्ले कर रहे थे। और शो का जो टीजर ट्रेलर आया है उससे यही आइडिया लग रहा है कि शायद वॉर मशीन भी एक स्क्रल है। और अगर ये रिवील होता है कि वॉर मशीन यानी कि रोडी कई सालों से एक्चुअल में एक स्क्रल है तो पब्लिक का इन सुपर हीरोज से ट्रस्ट जरूर हट जाएगा। बट ऐसा नहीं है कि सडनली avengers की टीम को गायब कर दिया जाएगा। avengers की रिप्लेसमेंट्स ऑलरेडी बिल्ड किए जा रहे हैं और मोस्ट प्रॉब्ली secret invasion के बाद जो सुपर हीरो टीम avengers की रिप्लेसमेंट के रूप में सबसे पहले दिखेगी वो है थंडरबोल्ट्स। और थ्योरीज ऐसा भी कह रही है कि secret invasion की वजह से ही सेटअप होगी थंडरबोल्ट्स की टीम। अब कॉमिक्स में तो थंडरबोल्ट्स की टीम ऑलरेडी फॉर्म हो चुकी थी, यानी कि Secret Invasion थंडरबोल्ट्स के बाद की इवेंट है। अब थंडरबोल्ट्स टीम जो है उसमें बहुत सारे क्रिमिनल्स, सुपर विलन्स और एंटी हीरोज है जो कि सिमिलरली mcu में भी दिखाया जाएगा। लेकिन कॉमिक्स में इस टीम का लीडर था नॉर्मन ऑसबॉर्न, लेकिन Secret Invasion के बाद ही थंडरबोल्ट्स की टीम पूरी फॉर्म में आ गई और उन्होंने फाइट किया स्क्रल्स के अगेंस्ट। और नॉर्मन ऑसबॉर्न की इस थंडरबोल्ट्स की टीम को सारा क्रेडिट मिल गया इस इन्वेजन को रोकने का। और यही वो टीम है जो आगे चल के डार्क avengers के नाम से फेमस हुई। अब इसी तरह का कुछ mcu के फेज 5 में भी दिखाया जा सकता है। डिज्नी प्लस का फर्स्ट शो इस साल का Secret Invasion होगा और फेज 5 का लास्ट प्रोजेक्ट होगा थंडरबोल्ट्स। और इन दोनों प्रोजेक्ट्स को फेज 5 में रखने का यही रीजन भी हो सकता है कि ये दोनों प्रोजेक्ट्स कनेक्टेड हैं। अब थंडरबोल्ट्स की टीम में वैलेंटीना एलेग्रा का अच्छा खासा रोल होने वाला है। और अगर कहीं भी Secret Invasion में ये प्रूव होता है कि स्क्रल्स avengers के प्रेजेंस में ही ये सब कुछ कर रहे थे, तो ऐसे में वैलेंटीना इस बात को काफी अच्छे तरीके से, क्या बोलते हैं उसको, <laughs> ढोल नगाड़े बजा के प्रमोट करेगी, ताकि avengers की टीम जो उनके कंट्रोल में नहीं है, जो गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं है, उसे रिप्लेस किया जा सके, उसे साइडलाइन किया जा सके और हाईलाइट किया जा सके थंडरबोल्ट्स की टीम को, जो काम कर रही होगी वैलेंटीना के अंडर गवर्नमेंट के लिए। और जैसे कि एक पास्ट वीडियो में जहां मैंने इस पॉइंट को सबसे पहले उठाया था कि कैसे Avengers Secret Wars Avengers की कोर टीम का एंड हो सकती है, वहां पर भी मैंने ये चीज मेंशन की थी कि कैसे avengers यूनिवर्स को बचाने के लिए एक लास्ट बार फिर से असेंबल होंगे। अब वो avengers कैंग डायनेस्टी में भी हो सकता है और फिर सीक्रेट वॉर्स में भी। लेकिन ये जो भी एंडिंग होगी, avengers secret wars की जो भी एंडिंग होगी, उसी के साथ avengers की कोर टीम को एंड करने की कोशिश की जाएगी टेम्परली, क्योंकि Avengers Secret Wars एक्चुअल में मौका देता है कॉमिक्स की तरह mcu में भी कई नई टीम्स के फॉर्मेशन का। अब ये जो मल्टीवर्स सागा mcu के फेज 4 से शुरू हुआ है, उसमें ऑलरेडी कई अलग अलग तरह की सुपर हीरो टीम्स बनती जा रही है, जिसमें Midnight Suns, Young Avengers, West Coast Avengers, Fantastic Four और फ्यूचर में आने वाली एक्समैन की टीम भी होगी। लेकिन इसके साथ साथ mcu के जो कोर ग्रुप है, जो ये पहले सिर्फ लिमिटेड था avengers के अराउंड वो भी काफी फैल चुका है। और मैंने इस चीज को भी डिस्कस किया था कि कैसे mcu अभी आठ ब्रांचेस में डिवाइड हो चुका है, जहां पे spider verse, cosmic verse, supernatural, street fighters और म्यूटेंट्स जैसे ग्रुप्स बन चुके हैं। तो जब कोर avengers की टीम को रिटायर करके या मार के खत्म किया जाएगा, साइडलाइन किया जाएगा, तो वो मौका देता है इस सिनेमैटिक यूनिवर्स में बाकी जो सुपर हीरो टीम्स हैं उन्हें हाईलाइट करने का। बट अगेन ये कहानी जो है, ये जो बाकी टीम्स को हाईलाइट करने वाली कहानी है, ये भी कुछ फेजेस तक चलेगी। अब हो सकता है कि वो अगले तीन, छह या नौ फेजेस तक चले, लेकिन उसके बाद बैक टू हम आने वाले एक avengers टीम के पास फिर से, क्योंकि अगर आप और मेरे जैसे फैंस ये चीज समझ रहे हैं कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स की पॉपुलैरिटी का मेन रीजन जो रहा है वो avengers ही है, तो ये बात इतना बड़ा स्टूडियो भी अच्छे खासे तरीके से जानता है। और वैसे भी ये चीज हम देख ही रहे हैं कि जब कुछ कैरेक्टर्स को ब्रेक दिया जाता है और वो कुछ लंबे टाइम के बाद वापस आते हैं तो ऑडियंस उसे ज्यादा पसंद करती है और वही रीजन भी बनता है मूवी की पॉपुलैरिटी का। तो इसी तरह का कुछ avengers की टीम के साथ भी फ्यूचर में किया जा सकता है। अब अगेन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि avengers की टीम को टोटली खत्म कर दिया जाएगा, मेनली ये जो टाइटल है, ये नाम avengers, इसका यूज मिनिमम हो जाएगा और अलग अलग टीम्स के अलग अलग नाम यूज किए जाएंगे। ये जितनी भी टीम्स फ्यूचर में आने वाली है उनमें से मिडनाइट सन्स की टीम के लिए मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ। इनमें से आपकी फेवरेट टीम कौन सी है और इस थ्योरी को लेके आपके क्या थॉट्स है मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताना। बाकी हाँ, जिन जिन वीडियोस का डिस्कशन मैंने इस वीडियो में किया है उन वीडियोस को डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन से चेकआउट कर लेना। बाकी नेक्स्ट वीक के super theories एपिसोड के लिए अगर कोई टॉपिक आप सजेस्ट करना चाहते हो तो वो भी कमेंट में लिख देना, क्योंकि नेक्स्ट वीक का टॉपिक मैं कमेंट से ही सिलेक्ट करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।